नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Samyak Dhawan, MBBS consultant Kayakalp global के यूट्यूब चैनल पे आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज हमारे साथ पेशेंट हैं जो हमसे जानना चाहते हैं कि पाँच छः ऐसे कुछ उपाय बता दो जिससे कि उनको सफेद दाग से छुटकारा मिल जाए। कुछ ऐसे पाँच छः होम रेमेडी बता दो जिससे कि उनको you know सफेद दाग से निजात मिल जाए। तो चलिए उनके क्वेश्चन को सुनते हैं और उनका आंसर करने का ट्राई करते हैं और expectation management, realistic expectation management करने का ट्राई करते हैं, जिससे कि पेशेंट को पता रहे कि आखिर इस चीज़ का कितना रोल है, आपको भी पता रहे कि आखिर इन होम रेमेडीज़ का कितना रोल है सफेद दाग की मैनेजमेंट में। देखो, सबसे पहले बात करते हैं एलोवेरा जेल के बारे में। जो पहला रेमेडी है वो है मेरे पास आपके लिए एलोवेरा जेल। एलोवेरा के अंदर ऐसे कंपाउंड्स होते हैं जो स्किन रीजनरेशन में हेल्प करते हैं और पिगमेंटेशन को इंप्रूव करते हैं। एलोवेरा जेल को डायरेक्टली आप अगर अपने अफेक्टेड एरियाज पे लगाएंगे और कुछ घंटों के लिए छोड़ देंगे, उससे आप नोटिस करेंगे कि आपकी स्किन बहुत हाइड्रेटेड रहती है, आपकी स्किन के अंदर जो मॉइस्चराइजेशन है वो बनी रहती है। एंड इसके अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं जो आपको रेगुलर यूज से आप नोटिस करेंगे कि आपकी skin is more soft, your skin is more hydrated. और ऐसा करने से आपको नोटिस होगा कि you know आपकी vitiligo मैनेजमेंट थोड़ी सी पहले से बेटर हुई है। सेकंड जो रेमेडी है मेरे पास आपके लिए वो है Ginger Juice. जिंजर में क्या होता है कि पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो vitiligo के स्पॉट्स को कम करने में मदद कर सकते हैं। ऐसी स्टडीज़ भी गाइज मैंने पढ़ी हैं, वैसे अगर मैं आपको बताऊं, जिसमें कि मैंने पढ़ा था कि जिंजर अगर हम यूज़ करते हैं as a form of chutney, अपने diet में उसको किसी तरीके से इनकॉर्पोरेट करते हैं, तो वो हमारी बॉडी के अंदर एक अच्छा एंटी इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स प्रोड्यूस करता है। और आप लोग तो जानते हो और आप भी जानते हो कि vitiligo is a condition जहाँ पे हमारी बॉडी के अंदर इन्फ्लेमेशन हो रहा है, it's an auto immune condition, और वो इन्फ्लेमेटरी पाथवे एक्टिवेट होने की वजह से ही हमारे स्किन सेल्स की डेथ हो रही है, राइट। तो हमारे, हमें ऐसा खाना खाना है जिसके अंदर हमें एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ खूब सारी मिलें। तीसरी चीज़ जो तुम्हारे लिए है, मैंने इसके ऊपर एक बहुत डिटेल वीडियो बनाई थी, I don't know आपने देखी है कि नहीं, I hope आप लोगों ने देखी हो। वो था मेलानिन प्रोड्यूसिंग फूड्स, यानी कि मेलानिन स्किन के हेल्दी मेलानिन स्किन को बनाने के लिए जितने भी फूड आइटम्स मैंने बताए थे, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स मैंने आपको बताया है, केल हो गया, स्पिनच हो गया, कॉलर्ड ग्रीन्स होते हैं वो बताए थे मैंने, नट्स बताए थे वीडियो में, आलमंड, वॉलनट्स, पीकन्स, ये कुछ और ऐसे नट्स हैं। देन आपके होल ग्रेन्स हो गए, ओट्स हो गए, dark chocolate, at least seventy percent cocoa होना चाहिए उसमें, रेड बीन्स आपका, पिंटो बीन्स, ब्लैक बीन्स, ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मुझे याद आ रही हैं गाइस जो आप अपनी diet में ऐड कर सकते हैं, जिससे कि आपके रंग बनाने की क्षमता बॉडी की बढ़ जाएगी। और इसके ऊपर मैंने एक बहुत अच्छी वीडियो रिलीज़ करी थी और जो बिल्कुल वायरल हो गई थी, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है, role of diet, I think video का नाम था diet टू इम्प्रूव मेलानिन, ऐसा कुछ नाम था उसका, आप प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर चेकआउट करें। एंड एंड लास्टली, तांबे के बर्तन में रात को पानी डाल के पीना शुरू करो। कॉपर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे मेलानिन प्रोडक्शन में हमारी बॉडी के अंदर। एंड लास्टली जो मैं आपको टिप देना चाहूँगा वो है sun exposure, right? Controlled sun exposure. Sunlight से हमारी बॉडी में विटामिन डी मिलता है जो स्किन हेल्थ के लिए ज़रूरी है। लेकिन देखो, एक्सेसिव सन एक्सपोजर भी नहीं करना है, उससे आपको बचना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा सन एक्सपोजर करने से आप लोग के भी यही क्वेश्चन आते हैं कि पहले मेडिसिन या सरगन लगाने के बाद बहुत अच्छा रिकवरी आ रहा था, लेकिन अब जो है अब उतना अच्छा रिजल्ट नहीं आ रहा। उसका रीज़न ये है कि आप लोग ओवर सन एक्सपोजर कर जाते हो। ओवर सन एक्सपोजर नहीं करना है, कंट्रोल्ड सन एक्सपोजर देना है। इसलिए हर वीडियो में बोलता हूँ दस से पंद्रह मिनट, उससे ज़्यादा नहीं करना है आप लोगों को, right? Unless advice by doctors at Kayakalp Global. General population के लिए हमारी एक बेसिक एडवाइस रहती है दस से पंद्रह minute sun exposure is more than enough. Sargan plus की जो हमने इंग्रेडिएंट्स हैं हर्ब्स के, उसको इस तरह से हमने ट्यून किया है कि वो दस पंद्रह मिनट में रंग बना लेती है, पिंक करना शुरू हो जाता है उससे। More than that is not sufficient. So over sun exposure से आप बचो। और कोई क्वेश्चन है आपका? ठीक है, तो गाइज ये थी कुछ ऐसी चार मैंने इनको रेमेडीज़ बताए, कुछ ऐसे उपाय बताए। अब मैं आपको स्क्रीन पे दिखाऊंगा कुछ ऐसे बिफोर आफ्टर के फोटोग्राफ्स। ये वो लोग हैं जिन्होंने घर बैठे बैठे हमसे ट्रीटमेंट लिया। इन्होंने पहले या तो नीचे दिए गए फ़ोन नंबर पे या तो कॉल किया या व्हाट्सएप किया, और फिर हमारी टीम ने इनसे कॉल बैक करके सारी हिस्ट्री जानी, इनसे फ़ोटोज़ मंगवाई इन क्लियर सी, और फिर इनको एक प्रॉपर ट्रीटमेंट प्लान दिया जिसमें कि खाने के लिए इनको हर्ब्स दी गई, इनको लगाने के लिए सरगन प्लस ऑइंटमेंट दिया गया। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि जो Home Remedies हैं they can only get you so far. आप Home Remedies की हेल्प से कहीं पहुंचोगे, लेकिन क्या वो एक लॉन्ग लास्टिंग सोल्यूशन आपके लिए है या नहीं, I doubt. सो मेरी रिकमेंडेशन आपको यही रहेगी कि आप एक अच्छी संस्था से जो है प्रॉपर ट्रीटमेंट शुरू करवाएं। Home Remedies में लगे रहें और पता चले कि you know Home Remedies आपके सफ़ेद दाग को बढ़ने से नहीं रोक सकती। कुछ भी आप अपनी स्किन पे लगाओगे और आप एक्सपेक्ट करोगे कि आपका नया दाग नहीं आएगा, that is impossible. अगर आपके शरीर के अंदर से सफ़ेद दाग आ रहा है तो बाहर मस्टर्ड ऑयल लगाने से सफ़ेद दाग रुक नहीं जाएगा, it is scientifically impossible. तो मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप Home Remedy करना चाहते हैं तो करें, लेकिन किसी अच्छी ऑनगोइंग ट्रीटमेंट के साथ करें। सिर्फ Home Remedy के बेसिस पे ही अपने ट्रीटमेंट को कंप्लीट ना समझें, क्योंकि अन, अगर मान लो गॉड फॉरबिड आपके you know ऐसे बॉडी पार्ट पे सफ़ेद दाग दिखने लग गया जहाँ पे पहले नहीं था और अब वो, अ, फेस पे आ जाए या फिंगर टिप्स पे आ जाए जहाँ पे समाज में दिख रहा है, then it becomes a very awkward situation for you also. तो ऐसा ना हो कि हमने देरी कर दी Home Remedy के चक्कर में। तो अगर आप Home Remedy अपना आप एक्सपीरियंस यूज़ करना भी चाहते हैं तो करिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन डॉक्टर की गाइडेंस में करिए, is what I am trying to say. Guys, नीचे दिए गए आपके पास दो नंबर हैं, यदि आप इलाज लेना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मेरा नाम तो डॉक्टर सम्यक धवन, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।